सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लैपटॉप से अपने pendrive के अंदर कोई भी फोल्डर या कोई भी फाइल्स जो है कि आप उसमें कैसे भेज सकते हो, चाहे गाने हो, वीडियो, फोटो कुछ भी हो, वो आप कैसे भेज सकते हो अपने pendrive के अंदर, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और अभी यहाँ पर आप लोगों को बताने वाला हूँ कि लैपटॉप की जो भी आपकी वीडियोस फोटोज़ हैं वो सब अगर आप pendrive के अंदर डालना चाहते हो तो आप कैसे डाल सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले अब आपको क्या करना है, अपने वहाँ पर जाना है उस स्टोरेज के अंदर, यहाँ उस कंप्यूटर के अंदर वहाँ तक पहुँचना होगा जहाँ पर आपकी वीडियोज़ हैं। तो वो आपको कहाँ मिलेंगी, यहाँ पर कंप्यूटर के अंदर मिलेगी। कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करना है, फिर राइट क्लिक करना है आपको, फिर यहाँ पर आपको ओपन कर देना है। सो जैसे आप ओपन करते हो उसके बाद ये कुछ इस तरीके से ओपन होगा। मेरा pendrive यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अभी हमें वहाँ से पहले गाना कॉपी करके आना है, जहाँ से हमें गाने हमारे जहाँ पर है, जिस भी डिवाइस के अंदर, जहाँ पर भी जिस भी स्टोरेज के अंदर हो, वहाँ पर हमें जाना है। तो अभी जैसे मैं म्यूज़िक के अंदर आता हूँ और यहाँ से मैं कोई गाना कॉपी करता हूँ, ठीक है। यहाँ से मान लीजिए कोई एक मैं गाना कॉपी कर लेता हूँ, तीन चार यहाँ पर इतने गाने मैंने सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। ये गाने मुझे अपने pendrive के अंदर डालने हैं। तो यहाँ पर जो एम पी थ्री मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर आप वीडियो, फोटो, फाइल्स कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अपने जो माउस है उसमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से पॉपअप आएगा जिसमें कि कट का और एक कॉपी का ऑप्शन मिलता है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कट अगर क्लिक करते हो तो उसके बाद यहाँ से कट हो जाएगा, ठीक है, इस यहाँ से हमारे मतलब कंप्यूटर से, लैपटॉप से, लेकिन ये आ, सिर्फ हमारे उस pendrive में रहेगा अगर आप कट करते हो। अगर कॉपी करोगे तो दोनों जगह रहेगा। तो हम कॉपी के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ से अभी हम बैक आ जाएंगे। यहाँ से चलिए हम बैक आ जाते हैं। बैक आ जाना आपको, फिर अपने उस pendrive के अंदर आना है। यहाँ पर फिर राइट क्लिक करके ओपन करना है इसको। जैसे आप ओपन करते हो उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अब आप करके आकर के इसको पेस्ट कर देना है। अगर आप कोई फोल्डर बनाना चाहते हो, न्यू फोल्डर, उसके अंदर अगर पेस्ट करना है तो उसके अंदर भी अगर आप पेस्ट करो तो पेस्ट कर सकते हो। मैं ऐसे ही पेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। जैसे मैं पेस्ट करता हूँ तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो हमारे जो गाना है वो यहाँ पर पेस्ट होना स्टार्ट होगा और यहाँ पर पेस्ट हो चुके, ये देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप पेस्ट कर सकते हो। अभी मैं इनको डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर इनको नहीं रखना है। तो यहाँ पर अभी आपको देखने के लिए मिलेगा डिलीट का आइकन। यहाँ पर मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करूँगा और येस के ऊपर क्लिक कर दूंगा तो ये डिलीट हो जाएंगे, मेरे मेरे डिलीट हो गए। तो इस तरीके से आप इनको डिलीट कर सकते हो या फिर आप कॉपी पेस्ट इसी तरीके से कर सकते हो, अपने pendrive के अंदर गाने डाल सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।